जय हिंद प्यारे साथियों, आप सभी साथियों का स्वागत है STUDENT WAR EDUCATION परिवार में। तो फाइनली गाइस, यह वीडियो किन साथियों के लिए इम्पोर्टेंट होने वाला है, तो जो स्टूडेंट नीट, पीएनएसटी और aiimsexams की प्रिपरेशन कर रहे हैं उन साथियों के लिए यह वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि हम इस वीडियो में देखने वाले हैं क्या फिजिक्स से संबंधित सारे के सारे न्यूमेरिकल देखने वाले। देखिए गाइस, मैं आज इस वीडियो में चर्चा करने वाला हूँ दो क्वेश्चन, ओके, दो टाइप यानी टू टाइप के क्वेश्चन चर्चा करने वाला हूँ जो एटमोस्ट आप लोगों के एग्जाम में पूछे जाते हैं। जी हाँ, मोस्ट आईएमपी इंपॉर्टेंट। ओके, देखिए किस प्रकार के दो क्वेश्चन आप लोगों को पूछते हैं साथियों। तो सबसे पहले आप लोगों को पूछ लिएगा कि दो सदिशों के बीच का कोण ज्ञात कीजिए, एंगल ज्ञात कीजिए। क्या एंगल ज्ञात करने के लिए आप लोगों को पूछ लेगा थीटा फाइंड आउट कीजिए। ओके, नेक्स्ट आप लोगों का दो सदिश एक दूसरे के लंबवत हो तो किस प्रकार से आप लोग उनको सॉल्व करोगे, ये आप लोगों को यहाँ पे मैं समझाने वाला हूँ। ओके प्यारे साथियों, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और नए साथी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा जो यहाँ पे पीएनएसटी, नीट और एम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं। चलिए साथी, अब देखिए यहाँ पे आप लोगों के सामने एक क्वेश्चन दिखाई दे रहा होगा, बहुत ही प्यार से समझेंगे और एक ही क्वेश्चन हम करेंगे और इस प्रकार के कितने भी क्वेश्चन अगर आप लोगों के सामने आ जाए तो उसे आप आसानी से हल कर सकते हो। ओके, चलिए क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे रीड करते हैं। ओके साथियों, मेरे साथ आप लोग भी रीड करोगे ताकि आप लोगों को भी क्वेश्चन समझ में आए। सबसे पहले आप लोगों का जो होता है कि किसी क्वेश्चन को सबसे पहले समझा जाए, ओके, अच्छे से पढ़ लिया जाए, उसके साथ सॉल्यूशन स्टार्ट किया जाए। तो हम पढ़ लेते हैं दो सदिशों ए वेक्टर, ओके, ए वेक्टर का मान दिया है three I vector plus four J vector plus five K vector, then और B vector is equal to three I plus four J minus five K vector के बीच कोण होगा। जी हाँ, इसके बीच में हमको क्या पूछ लिया है, थीटा कोण का मान क्या होगा, ये इन्होंने कहा है। अब गाइस यहाँ पे इसके लिए आप लोगों को एक रूल बताने वाला हूँ जो आप लोगों का इम्पोर्टेंट है, इसको आप लोग अपने माइंड में बिल्कुल अच्छी तरीके से फिट कर लेंगे। ओके गाइस, चलिए सॉल्व क्वेश्चन सॉल्व करेंगे हम लोग। ओके, किस प्रकार से आप लोगों को सॉल्व करना है। सबसे पहले प्यारे साथियों, क्वेश्चन में क्या दे रखा है, A vector is equal to, okay देखिए दिया है ए वेक्टर, समझने की कोशिश कीजिएगा आप लोग अच्छे तरीके से, यहाँ पे बताया जा रहा है आप लोगों को, plus four J plus five K vector. Okay, equation one आप लोगों की दे रखी है, A vector is equal to ये आप लोगों का मान है। बी वेक्टर के इक्वल क्या दे रखा है यहाँ पे देखिए, ये वेक्टर का ये जो है सिंबल इस प्रकार से भी लिखा जाता है और इस प्रकार से, दोनों ही प्रकार से फॉलो किया जाता है वेक्टर का सिंबल। ओके, तो बी वेक्टर का मान क्या दे रखा है, three I plus four J minus five K. Okay, ध्यान से देखिए आप लोग। ओके, अभी आप लोगों को मैं धीरे इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप लोग भी आसानी से आप लोगों को समझ में आ जाए, वरना ये क्वेश्चन यहाँ पे दो मिनट लगेगा सॉल्व करवाने। ओके गाइस, आप लोगों को बेटर तरीके से समझ में आए, ये हमारा मेन फोकस है। ओके, चलिए, तो दो इक्वेशन दे रखा है। अब गाइस कंडीशन क्या कहती है कि इनके बीच का कोण ज्ञात करना है। तो देखिए यहाँ पे इस पॉइंट को आप लोग इंपॉर्टेंट नोट डाउन कर लीजिएगा। इसका मतलब देखिए दो सदिशों, ध्यान से सुनिए, दो सदिशों के बीच कोण theta is equal to, okay क्या होता है कोण, देखिए इसका फॉर्मूला होता है cos theta, cos theta is equal to A vector into B vector upon में, okay mod A vector dot mod B vector. Okay, अब यहाँ पे इस फॉर्मूले के दो देख के आप लोगों को ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ओके, आसानी से आप लोगों को याद हो जाएगा cos theta A vector is equal to A vector dot B vector upon mod में है ए वेक्टर, फिर उसका cross multiplication, okay B vector. Okay, इस प्रकार ये आप लोगों का फॉर्मूला एक अच्छे बॉक्स में बंद कर लीजिए, सुंदर सा बना के, ताकि आप लोगों के माइंड में अच्छे तरीके से ये फिट हो जाए। चलिए यहाँ तक आप लोगों को समझ में आया होगा। अब आगे हम लोग देखने वाले हैं। ओके, इसको क्लीन कर देता हूँ मैं, थोड़ा आगे देखने वाले हैं। तो देखिए गाइस, बहुत ही आसानी से समझ में आने वाला है। मैंने कहा था कि फॉर्मूला अपने माइंड में रख लीजिए। अब मैं देखिए इस फॉर्मूले को एक साइड में लिख दे रहा हूँ ताकि यहाँ पे okay cos theta is equal to A vector dot B vector, यही दिया था, मॉड में ए वेक्टर इनटू मॉड में बी वेक्टर। ओके, ये था आप लोगों का एंगल ज्ञात करना है दो सदिशों के बीच। अब मैं ये वैल्यू पुट करूंगा यहाँ पे फॉर्मूले में, देखिएगा ए वेक्टर का मान दिया है हमारे पास three I vector plus four J vector, अलग से कुछ नहीं लिखा जा रहा है, जो क्वेश्चन में दिया है वही लिखा जा रहा है। इनटू बी वेक्टर का मान दिया है क्या गाइस, देखिए यहाँ पे थ्री आई, ओके क्या दिया है three I plus four J minus five K. इतना आप लोगों को समझ में आया। चलिए नीचे की स्टेप पे आ जाते हैं हम लोग, मॉड में दे रखा है। तो देखिए साथियों, अगर कोई वैल्यू मॉड में दे रखी है तो हम इस प्रकार से उनको लिखेंगे, ठीक है, mod three I vector plus four J vector plus five K vector, okay into आप लोगों का आगे दे रखा है, देखिए यहाँ पे सेकेंड वाला जो है आप लोगों का मॉड बी वेक्टर, ओके, इसे इस प्रकार से लिख देना है, plus four J vector minus five K. है ना आसान, ज़्यादा कुछ कठिन नहीं है। आप लोगों को फॉर्मूला याद रखना है, वैल्यू पुट करते रख जाना है और समझते हुए जाना है, बिल्कुल आसानी से यहाँ पे समझ में आ जाएगा। ओके, चलिए अब यहाँ पे देखिए इसको थोड़ा ऊपर में लिख लेते हैं ताकि आप लोगों को भी समझ में आए अगली स्टेप। चलिए cos theta is equal to में चल रहा था ना, cos theta is equal to, अब देखिए इसको किस प्रकार से सॉल्व करना है। ओके, किस प्रकार से सॉल्व करेंगे तो थ्री का मल्टीप्लिकेशन थ्री के साथ करेंगे। क्यों? क्योंकि देखिए ये जो आप लोगों को सदिश है वेक्टर, आई वेक्टर और आई वेक्टर, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन होगा। ओके, सेम वेक्टर का सेम वेक्टर के साथ क्या करना है, गुणा करना है, तो कर देते हैं। थ्री थ्री जा क्या आ जाएगा यहाँ पे, नाइन आ जाएगा, प्लस इसी प्रकार से आगे बढ़ेंगे तो फोर फोर जा सिक्सटीन, और फिर देखिए प्लस और माइनस क्या हो जाएगा, प्लस और माइनस मिलके माइनस होगा, और इनका मल्टीप्लिकेशन क्या आएगा, ट्वेंटी फाइव आएगा। ओके, चलिए आगे, आगे आप लोगों की मॉड में वैल्यू रखी है तो क्या करना पड़ेगा, तो देखिए मॉड वाली वैल्यू को सबसे पहले हम रूट में लिखेंगे और इनका वर्ग हो जाएगा। क्या हो जाएगा, थ्री का वर्ग प्लस फोर का स्क्वायर प्लस आप लोगों का फाइव का स्क्वायर। Then guys इसी प्रकार से आगे बढ़ेंगे हम लोग तो ये आ जाएगा आप लोगों का नीचे में फिर से रूट। ओके, ये आगे वाले का मैं कर रहा हूँ फिर से मॉड, थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर, यहाँ माइनस था, चलिए ये माइनस लिख दी हमने। ओके, आगे बढ़ेंगे, थोड़ा इसको भी क्लीन कर देते हैं अब हम, चलिए, ताकि यहाँ पे स्पेस हमको सॉल्व करने के लिए मिल जाए। ओके गाइस, चलिए तो आगे बढ़ते हैं तो देखिए यहाँ पे cos theta is equal to ऊपर वाली वैल्यू का एडिशन करेंगे, नाइन प्लस सिक्सटीन कितना, ट्वेंटी फाइव हुआ और ट्वेंटी फाइव माइनस में है तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, ज़ीरो आ जाएगा। ओके, इतना समझ में आ गया होगा। Then guys उसके बाद इनका स्क्वायर निकालेंगे रूट में, थ्री का स्क्वायर नाइन प्लस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन प्लस फाइव का ट्वेंटी फाइव आया। Then उसके बाद आगे आप लोगों का एक और मॉड है, इसका क्या होगा, थ्री का स्क्वायर क्या आ जाएगा, नाइन आ जाएगा, प्लस फिर से फोर का सिक्सटीन आ जाएगा, यहाँ आगे माइनस है फाइव का ट्वेंटी फाइव। ओके, है ना आसान, बस आप लोगों को थोड़ा सा साथ देना है और आराम से यहाँ पे समझते जाना है। ओके, चलेगा, इतना आसानी से आप लोगों को और इतना धीरे धीरे कोई नहीं बताएगा। ओके, चलिए ज़ीरो अपॉन, देखिए यहाँ पे इसको सॉल्व करोगे टोटल प्लस होके फिफ्टी आएगा, आएगा या नहीं काउंट कीजिएगा। ओके, करते रहिए आप लोग। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। तो देखिए नाइन और सिक्सटीन आप लोगों का ट्वेंटी फाइव हुआ, माइनस में ट्वेंटी फाइव हुआ, रूट में ज़ीरो आ जाएगा। अब ये इतना का आया है तो सॉल्व कीजिए, ये ज़ीरो है आप लोगों का, नीचे में पूरी वैल्यू आप लोगों की ज़ीरो के बराबर आ जाएगी। Cos theta, cos theta is equal to कितना आया, ज़ीरो आया। हमको तो थीटा का मान चाहिए ना, किसका मान चाहिए, क्वेश्चन में क्या पूछा है, एंगल पूछा है, तो थीटा का मान कैसे ज्ञात करेंगे। तो देखिए यहाँ पे ये जो ज़ीरो है, ओके, वो किसका मान होता है, आप लोगों को थोड़ा सा रिमेंबर होगा क्या होता है cos theta. Okay, cos zero की वैल्यू होती है, I mean cos ninety की वैल्यू होती है ना ज़ीरो। ओके, आपको पता होगा ट्रिग्नोमेट्री में आप लोगों की सर्वसमिका जो है उसमें कॉस 90 का मान ज़ीरो होता है, इसलिए हमने ज़ीरो को कॉस 90 के बराबर ले लिया है। अब देखिए कॉस से कॉस कैंसिल होगा, बचेगा क्या, थीटा is equal to ninety. ये आप लोगों का एंगल आसानी से फाइंड आउट हुआ। अब देखिए यहाँ पे सेकेंड टाइप का क्वेश्चन हम देखने वाले हैं। फर्स्ट टाइप का क्वेश्चन तो आप लोगों को समझ में आया होगा। इसी प्रकार से बस क्वेश्चन आप लोगों को क्या होगा, यहाँ पे वैल्यू चेंज कर देगा और इसी प्रकार का सेम टू सेम क्वेश्चन आप लोगों को पूछ लेगा। ओके, चलिए तो प्यारे साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इससे पहले गाइस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को भी नए साथी सब्सक्राइब जरूर कर लें। ओके, शानदार इसी प्रकार के डेली क्वेश्चन यहाँ पे आप लोगों को करवाए जाएंगे। ठीक है गाइस, यानी हर टाइप के क्वेश्चन आप लोगों को जो आप लोगों की नीट की एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो गए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का क्या है देखते हैं यहाँ पे। चलिए अगला क्वेश्चन, अच्छा इसको क्लियर कर देते हैं। चलिए प्यारे साथियों अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसको पहले क्लियर कर देते हैं। यदि एक सदिश क्या दे रखा है, क्वेश्चन है यदि एक सदिश, सदिश क्या दे रखा है आप लोगों का, चलिए देख लेते हैं हम लोग। Two I plus three J plus eight K, okay ये दे रखा है आप लोगों का एक सदिश। ओके प्यारे साथियों, चलिए आप हमारे साथ बने रहिए। ओके, और हम यहाँ पे आप लोगों को आसानी से समझाएंगे। सदिश आप लोगों का सदिश क्या है, फोर, चलिए four J minus four K, okay चलिए four I plus alpha K, okay के अभिलंबवत है, क्या है, अभिलंबवत है। अब देखिए यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है आप लोगों को। ओके, लंबवत और अभिलंबवत का एक जो है एक ही होता है। ओके, यदि एक सदिश दे रखा है आप लोगों को, ये सदिश का मान सदिश four J minus four I plus alpha K के अभिलंबवत है, मतलब इसका होता है लंबवत है, तो इसका मान आप लोगों को ज्ञात करना है, किसका, अल्फा का मान ज्ञात करना है, ठीक है। चलिए किस प्रकार से आप लोग ज्ञात करोगे इसका मान, चलिए यहाँ पे मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ बहुत ही आसानी से। किसका मान ज्ञात करना है, अल्फा का मान होगा, ठीक है। यही सारा का सारा क्वेश्चन है, तो सॉल्व करते हैं हम लोग। किस प्रकार से सॉल्व करना है तो बताया था आप लोगों को क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में, गिवन that दिया है, दो इक्वेशन दिया है, माना A vector, okay, A vector is equal to क्या दे रखा है, two I vector plus three J vector plus eight K vector, ठीक है। समझ गए आप लोग, इक्वेशन वन दे रखा है यहाँ पे आप लोगों को साथियों। नेक्स्ट आप लोगों का है B vector, okay, B vector क्या दे रखा है देखिए क्वेश्चन में, हाँ तो ये रहा आप लोगों का four J minus four I plus alpha K, second equation. अब गाइस कंडीशन आप लोगों को पता रहना चाहिए कि यदि दो सदिश एक दूसरे के लंबवत है तो किस प्रकार से यहाँ पे सॉल्व किया जाता है। ओके, तो देखिए यहाँ से इंपॉर्टेंट है, इस कंडीशन को याद रखोगे, कंडीशन सेकंड को, यदि दो सदिश, दो सदिश एक दूसरे के, एक दूसरे के क्या है, लंबवत है, क्या है, लंबवत है, तो कंडीशन क्या कहती है, A vector into B vector equal to क्या होगा, जीरो होगा। नोट डाउन कीजिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। ओके, यदि एक दूसरे के दो सदिश एक दूसरे के लंबवत है तो कंडीशन क्या बनेगी, A vector dot B vector is equal to zero. Okay, आसानी से आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, आगे सॉल्व करेंगे। हमको पता चल गया इसकी कंडीशन कि किस प्रकार से यहाँ पे आप लोगों का दो सदिश लंबवत है, तो हम इसको हल करेंगे। चलिए कंडीशन ऊपर लिख देता हूँ, A vector dot B vector equal to zero, ये आपकी कंडीशन है यदि दो सदिश एक दूसरे के लंबवत है तो। अब ए वेक्टर और बी वेक्टर का जो है मान पुट कर देंगे हम। चलिए पुट कर देता हूं मैं यहाँ पे two I vector plus three J vector plus eight K vector, ये दोनों एक दूसरे के कैसे है, गुणनफल में है, तो चलिए गुणा हो जाएगा इनका। गुणा कैसे करना है हम यहाँ पे समझ चुके हैं। चलिए एक बार फिर से मौका मिला है हमको सीखने का, तो और आप लोगों का रिवीजन यहाँ पे हो जाएगा। यही दे रखा है ए वेक्टर और बी वेक्टर का मान यहाँ पे पुट कर दिए, ये किसके बराबर है, शून्य के, जीरो के बराबर है। चलिए तो बिल्कुल जीरो के बराबर है। अब देखिए टू आई वेक्टर का किसके साथ गुणा होगा, भाई फोर आई वेक्टर के साथ। ओके, किसके साथ होगा? फोर आई वेक्टर के साथ, समान वेक्टर के साथ ही तो गुणा होगा ना। चलिए दो चौ आठ, कितनी वैल्यू आएगी? आठ, लेकिन माइनस में आएगी, क्यों? धन और ऋण क्या हो जाएगा? ऋण हो जाएगा। प्लस आगे बढ़ते हैं, थ्री जे वेक्टर का किसके साथ? फोर जे वेक्टर के साथ गुणा होगा, तीन चौ कितना हो जाएगा? बारह हो जाएगा। देन आगे बढ़ते हैं, प्लस एट के का अल्फा के के साथ मल्टीप्लिकेशन गुणा होगा तो क्या होगा? एट अल्फा आ जाएगा। चलिए इसके बराबर में जीरो है। आगे बढ़ते हैं, माइनस एट प्लस ट्वेल्व क्या हो जाएगा? फोर आ जाएगा, वो भी प्लस में, क्यों? क्योंकि आपका जो है बड़ा डिजिट वो प्लस में है। Plus eight alpha equal to zero. आगे सॉल्यूशन होगा इसका प्यारे साथियों, क्या होगा? देखिए फोर का आप लोगों का जो है पक्षांतर हो जाएगा, eight alpha is equal to minus में जाएगा आपका फोर। ओके चलिए alpha is equal to minus four upon eight, अभी एट से डिवाइड करूंगा फोर को तो क्या हो जाएगा? देखिए चार दोनों आठ और चार एक चार, आया कितना वैल्यू आप लोगों का? माइनस एक बटा दो। ये अल्फा की वैल्यू है, यही आप लोगों का क्या होगा? उत्तर होगा। क्या होगा? आप लोगों का उत्तर होगा। तो गाइस ये जो दो कंडीशन थी आप लोगों की वो यहाँ पे समझ में आई होगी। ओके, सदिश में ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, नीट हो या पीएनएसटी हो या एम्स, सभी एग्जाम में ये आप लोगों को मोस्ट पूछा जाता है, आईएमपी क्वेश्चन है। तो प्यारे साथियों अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो इसी प्रकार के शानदार और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए, लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल STUDENT WAR को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो आप लोगों को सबसे पहले मिले। Thank you guys.